Hello students, welcome back to the platform of Vimra Vidya lai e-classes. आज ना वीडियो लेक्चर मा आपने तमारा पीपर 501 Molecular Basis of Microbial Genetics ना Unit 2 के जेनू नाम चे replication of DNA विसेचर चा करिशू. So, let's start with the introduction of DNA replication. DNA replication DNA replication is the biological process of producing two identical copies of DNA from the original DNA molecule. DNA replication एक biological process जे जेनौ एक परेंट original DNA molecule माथी बेनौवी identical copies. एना जी विच बने जे. DNA can make exact copies of itself. This process is known as replication. Another definition of DNA replication. Replication occurs in all living organisms. And it is basis for biological inheritance. एक जे आनोवन चे आनोवन शेखता माटे नूओ जी बेजिज जे चाहे. replication. Okay? The primary role of any mode of replication is to duplicate the base sequence of the parent molecule. एल्टे के जी DNA replication नो जी primary role सुच है. तो के? के जी एनी parent molecule छे है एनने duplicate करवी. एनने एना जी ओईच नवी strand produce करवी. The result of replication is the formation of two double helices. One strand is dotted and second is parental strand. अवे तमारी पासे double helices structure चे DNA. ए उपन धाए जे. एमाँ ए उपन धाए तो एनी जी बे स्ट्रेंड चे. बनने स्ट्रेंड ए टेंप्लेट तरीके वर्ट से. अनने एना अंदर जी बे नवी जी टोटर स्ट्रेंड बन से. मतलब के जी एक स्ट्रेंड छे पैरेंट चे. यानी सामेज नवी स्ट्रेंड बनने जी. यह जी नवी छे. इंवारेंड यह एंड़ीू स्ट्रेंड अन्हें, जे अनदर जे इकेंडवन चे इनावारी पेनेंटर स्ट्रेंड दे टू स्ट्रेंड्स ओफ डी एने आर कमबाइन बाया हाइड्रोजन बॉंड्स बिट्विन द प्यूरीन अन पिरिमीडिन्स आइडेनीन वीच थाइमीन और ग्वानीन वीच साइटोजीन जे तमनेखब बरच छे के आपड़ डी एने डबल हाइलिक स्ट्रक्चर नी अंदर बनी चुक्या छी है कि जे बेस्ट्रेंड छे एस साइना वड़े जोडा है छे तो के नाइट्रोजीनस बेस थी तियूरीन्स अने पिरिमीडिन थी जे जे आएनेड़ एक थाइमिन साने डभल हाइड्रोजीन बन्थी जोडायाच clair उल्टीि DNA replication start at a specific location that known as origin of replication, which is rich in adenine and thymine. अवे तम्मारों अक्खो डबल हैलिक स्ट्रक्चर छे DNA नूँ बराबर एमा थी एवी कोई specific location के जे जग्या ही थी तम्मारों DNA नूँ रैप्लिकेशन स्टार्ट थाएज। ए जग्या ने अबड़ेसु कईसु ए लोकेशन ना ओरिजीन आफ रैप्लिकेशन बराबर अन्ने इजी ओरिजीन आफ रैप्लिकेशन होय चे DNA डबल हैलिक स्ट्रक्चर मा ए एडेनीन अने थाइमीन जे बेजिस चे नाइट्रोजेन बेजिस एना थी रीच होय चाहा। नंबर अब प्रोटीन और अन्जाइम्स आर असोचिएटेड विद रैप्लिकेशन फॉक विच हाल्प्स इनिशेशन, कंटिनुएशन अन्टर्मिनेशन अफ डिएने सिंथेजीस। मतलब के जे तमारों डिएने नन्ट रैप्लिकेट थाये चे यह एननी जे प्रोटीन अन्टर्मिन अन्जाइम्स असोचिएट थाये लाओ चे जे अनि अगर आप्रोटीन थाये शक्के नई के जे रैप्लिकेशन फॉक बने चे वाई शेप मोडल के जे आपड़े नेक्स्ट जे वीडियो लेक्चर मा जोईशू के जे डिएने नन्ट इनिशेशन स्टार्ट थावानी प्रोशेस अन्न कंटिनुए राखवानी प्रोशेस अन्ना पछी यह उँँ सिग्नल अपवान के हवे डिएने रैप्लिकेशन एंड थावानो टाइम जे तब दूज जे वर्क चे काम चे यह प्रोटीन अन्ने एंज़ाइम्स द्वार आसोशेटेट जेलो जे ओके सेमी कंजर्वेटिव मौड अफ डी एने रैप्लिकेशन डेल ब्रक सजेस्टेट यह उँँ सजेस्ट करियू एन द्वार आयू कहवामा आवियू कि जे वाट्सन अन्ने क्रीक्टों चे डबल हैडिक स्ट्रक्चर चाहे यह त्रोन मौडल थी रैप्लिकेट थाई शक्या चाहें कहां त्रोन मौडल थो के कंजर्वेटिव इस परजी वन है सैमी कंजर्वेटिव फर्स्ट वन जोई एक कोडिंग तू दू दबल हैलीक्स अफ डी एने फॉर्म इन वीच वन डॉटर मोलेक्वल कंटेंस न्यूली अगे सिंथेसाइज डिने स्टेंज्ड इतले के म मजी एक डबल हैलीक्स स्ट्रक्टर टेमां थी डबल हैली स्ट्रक्टर फों थाएज इने गेएन नौ एक्ट्चर अइनून यूली शिंथेसाइस सै। ग्राब दस दोब्ड याज्वल एँस वोड बंड बी उन्चेंज बिजु बन से एक यह वह से आखो न्यू सिंथेसाइजर से आँ आँ अतु एनू इच्ट जोई ए ठोके अकोर्डिंट्ट दे सैमिकंसर्वेटिम ओड अप्ट था रहे यह यह अनू बढ़ेख स्ट्रक्चर तो बनने स्ट्ट टेम्पलेट तरीके वर्ट से अन्ने माथी जिन नभी सिंथेस तसे यह बनने नभी ड़कर स्ट्रेंडर सेंद्डर से अनने आपने daughter strand कहीशू। दस result is two double helix form that consist one parental DNA strand and one new parental strand. ये एखदी ये parental असे अनने जे नवी बन से ये parental नी identical असे अनने आपने daughter strand पूर कहीश है किये जे ये parent ने template धरीके बना वी ने नवी form धाया। 3. According to the dispersive mode of replication, the parental double helix of DNA is broken into double-stranded segments that act as templates for the synthesis of new double helix molecule. लेकि जी तमारू double helix structure अधू, ए नानाना segment मा ब्रोकन जाई जासा, अन्य ए ब्रोकन धेला PCS इन नवा नवी जी स्ट्रेंड नों formation करवा माटें एक टेंप्लेट बनावी ने माथी formation कर से, तो आहां आतू तम्हारू dispersive model के तम्हें फीगर मां जो ही शक्को चो कि conservative model मां जे एक छे double helix structure अन्योली synthesize चे अन्य एक छे parental जे जारे dispersive मां एना PCS मां थी बनियो जे जारे semi conservative mode मां एक एनी बंदके बनने strength parental जे template तरीके वर्थ से अन्य मां थी नवी डॉर्टर बन से ओके पॉसिबल मोड्स ओफ DNA replication आजे थोर्ड मोड्स स्वरी त्रोंड जे मोड्स डीन रेप्लिकेशन ना ए सजेस्ट करवा मां आवे आता डेल बंद्वारा बट आ त्रोंड मां थी कई एकसेप्ट करवा मां आविउँ छे एक एकस्परिमेंट द्वारा डीसाइड करवा मां आविउँ कि जे मिलसल अने स्वरी मिसल्सन अने स्टेल ना बे साइन्टिस्ट कर्यों ओके इन 1958 मिसल्स अने स्टेल डेमोस्टिटेट देथ सेमी कंजर्वेटिव नीचर ओ रेप्लिकेशन एमने नकी करी दिदू कि जे रेप्लिकेशन नों मॉडल छे सेमी कंजर्वेटिव वज केवी इतना दयना माटे एमने एक एकस्परिमेंट करियों कि जी आपने जुई E. coli grown in several generations in a medium containing heavy nitrogen isotope लेकि जे एमने E. coli लिदा अने एमने जे heavy nitrogen containing medium छे एननी अंदर अमुग generation माटे ग्रो करावड़ा है All the nitrogen of the bacteria including that of the DNA become Na55 which is heavier than ordinary DNA लेकि यहनु जे दरेक सेल माटेरियल अथू यह बद्दू जे N55 जे nitrogen, sorry N15 जे heavy nitrogen थी label धाई गल के जे ordinary जे heavy यहना थी heavy यहत, ordinary DNA करता The density of DNA distinguished by the ultracentrification using a cesium chloride gradient लेकि cesium chloride नो जे gradient जे एमा आजे density चेक करवा मावेची DNA ने के N55 मालो के heavy छे है के यहनी density low छे Now, cells with N55 labeled DNA grown in the light nitrogen N14 containing media and allowed to divide for several times यह लेकि N55 मा आपने label करया पची यहनी first generation N15 मा आपने label करया पची N14 यहन्दर यहने grow करया मावेची तो यहनी first generation मा सुझवा मालेची तो के after the first division the DNA was extracted that was found to be a hybrid N14 plus N15 this hybrid was not as as heavy as N15 nor as light as N14 but had a intermediate density तो के नहीं फर्स्ट जनरेशन चे के भी माला चे कमने तो के N14 plus N15 तो के नहीं अनिदर N14 यह जिख्वाची यह 50% तो कमने N14 containing DNA मार्स है यह 50% यह N15 containing DNA मर्स है 50-50 chances आफ्टर जे सेकंड डिविजिन फर्स्ट बची एन्ने सेकंड डिविजिन करा आवेची तो क्या मीडियम मा N14 मांच काइंड्स ओफ डियने विर फाउंड नॉर्मल N15 DNA 50% एन्न हाइब्रीड N14 plus N15 DNA 50% यह जे रेशियो चे चेंज दे जाएचे लोके N15 DNA मर्स है 50% अन्न हाइब्रीड मर्स है 50% मर्स है अब जे थर्ड डिविजिन करा आवेची तो क्या आफ्टर तो तो डिविजिन 75% एलोके 3 by 4 of the DNA वोस नॉर्मल N14 DNA N25 एलोके 1 by 4 वोर्द N4 was hybrid N14 plus N15 एलोके आफ्टरोने डिविजिन पची यह नू नक्की करवा मावेचे के आजे रेप्लीकेशन चे कया मोड थी थाये मतलब के आफ्टर एक्स्परिमेंच रिजल्ट शोस देट पैटर्न आफ एक्स्ट्रेक्टिड DNA कुड only have been observed if DNA molecule contains a template strand from the parental strand ऐलोके या पैटर्न आपने त्यारेज जोई शके जारे एं जे डॉटर सेल छे एं स्वरी डॉटर स्ट्रेंट चे ये parental template माझी बने ली होई त्यारेज आपने याँ मोड जुवा दुवा मड शके तो आपने जाने यह चे के पेरिंटर स्ट्रेंड के या मोड मा ट्रांसपर दाया चे तो के सेमी कंजर्वेटी मा ओके दस डिये ने रेप्लिकेशन इस सेमी कंजर्वेटी मॉडल ओके यहनों एक्सपरीमेंट्स है के नमा तम्हें जो ही शको चो के N15 मीडियम फर्स्ट ओफ ओल एनना पच्छी ना त्रणे जे मीडियम लगे जे N14, N14 अनने N14 मा ट्रांसपर करवा मा आवेज़े यहनों रिजल्ट जे तमने बतावेल छे के जे हैवी अनने लाइट के जे बैंड जोवा मार जे अब जे हैवी बैंड जे यह तमने फर्स्ट वन मा जोव जोवा मर से एनना पच्छी तमने लाइट बैंड जोवा मर सभाए तो के जे तमने लाइट नाइट नाइट्रोजन जे कंटेनिंग मेडियम मां ग्रोव कराओ जो ओके ओरीजिनल जे डी अने छे नीचे एमा तमने एनननों जे रैप्लिकेशन धाईने जे 50-50 चांसीज माल मोस्ट ओफ दजी रेशियोर चाहे ये बद्धोज तमारो एन 14 कंटेनिंग डी अननों चाहे बेराव एलेके 3 by 4 चे एन 14 चाहे 1 by 4 चे जे हाइब्रेड हतु एच ताना पर दी तम्हें कंप्लूड करी शक्वा चो के डी अने रैप्लिकेशन इन एकोलाई एस सेमी कंजर्व करवामा आवेश है कि जे मिसल्स अननस टेन ना एक्सपरिमेंट परती नकी करवामा आवेश है तो आतु तम्हारू इंट्रोडक्शन फ़र दो सेमी कंजर्विटिव मोडल और डी अने रैप्लिकेशन एड फॉर दो डी अने रैप्लिकेशन नेक्स्ट वीडियो लेक्चर हैं